दोस्तों, आप सभी का स्वागत है। आज हम बात करने वाले Monocef O 200 Tablet के बारे में। Monocef O 200 Tablet Aristo pharmaceutical limited द्वारा बनाया जाता है। इसमें सेफपोडॉक्सिम 200 mg content है और इसकी मार्केट प्राइस एमआरपी लगभग दो सौ रुपये है। तो चलो इस वीडियो में जानते हैं इसके यूजेस, साइड इफेक्ट और सब कुछ। सबसे पहले जानते हैं Monocef O tablet के यूजेस के बारे में। Monocef O 200 Tablet का इस्तेमाल बैक्टीरिया से होने वाले संक्रमण के इलाज में किया जाता है। Treatment of bacterial infections. Monocef O 200 Tablet जो कि बैक्टीरिया को मारकर और बैक्टीरिया की ग्रोथ को रोककर काम करता है। इस दवा का इस्तेमाल कई अलग अलग प्रकार के संक्रमण में किया जाता है। इसका इस्तेमाल मस्तिष्क, फेफड़ों, कान, पेशाब, मूत्रमार्ग, हड्डियों, जोड़ों, त्वचा, रक्त, हड्डी के इलाज के लिए किया जाता है। यह दवा आमतौर पर आपको जल्दी ही बेहतर महसूस करवाती है, लेकिन आपको बेहतर महसूस होने के बावजूद भी बताई गई अवधि तक इसे लेते जारी रखना चाहिए। समय से पहले बंद करने पर इन्फेक्शन फिर से वापस आ सकता है और फिर इलाज करना और भी मुश्किल हो सकता है। अब जानते हैं Monocef O tablet के साइड इफेक्ट के बारे में। इस दवा से होने वाले ज़्यादातर साइड इफेक्ट में डॉक्टर की सलाह लेने की ज़रूरत नहीं पड़ती और नियमित रूप से इसका सेवन करने से ये साइड इफेक्ट अपने आप समाप्त हो जाती है। अगर साइड इफेक्ट बने रहते हैं या लक्षण बिगड़ने लगते हैं तो अपने डॉक्टर से सलाह ले। मोनोसेफ ओ के सामान्य साइड इफेक्ट जैसे रैश, मिचली, डायरिया, दस्त जैसे लक्षण शामिल है। अब जानते हैं Monocef O tablet का इस्तेमाल कैसे करें या डोसेस के बारे में। इसे साबुन निगले, इसे ना ही चबाए, ना ही कुचले और ना ही तोड़े। Monocef O 200 Tablet को भोजन के साथ लेना सबसे बेहतर होता है। अब जानते हैं Monocef O tablet किस प्रकार काम करता है। Monocef O 200 Tablet एक एंटीबायोटिक होता है। ये बैक्टीरिया को बैक्टीरियल प्रोटेक्ट कवरिंग झिल्ली बनने से बचाकर रोकता है और मारता है, जो कि बैक्टीरिया की जीवित रहने के लिए आवश्यक होता है। अब जानते हैं इसे यूज करने के लिए कुछ खास टिप्स के बारे में। डॉक्टर ने आपको Monocef O 200 Tablet लेने की सलाह संक्रमण के इलाज और लक्षणों में सुधार के लिए दिया है। बेहतर महसूस होने के बावजूद भी दवा की कोई खुराक ना छोड़े और इलाज का कोर्स पूरा खत्म कर दे। जल्दी बंद कर देने से संक्रमण दोबारा हो सकता है और फिर इलाज करना और भी मुश्किल हो सकता है। यदि आपको रैश, त्वचा में खुजली, चेहरे, मुंह में सूखापन, सांस लेने में कठिनाई जैसी समस्या आ रही है तो Monocef O 200 Tablet लेना बंद कर दे और इस <clears throat> बारे में तुरंत अपने डॉक्टर को बताए। साइड इफेक्ट के तौर में दस्त होना शुरू हो सकता है, लेकिन कोर्स पूरा हो जाने के बाद दस्त होने रुक जानी चाहिए। अगर ये बंद नहीं होता, अगर आपके मल में ब्लड आता है तो डॉक्टर को बताइए। ये जानकारी आपको कैसी लगी दोस्तों? अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना न भूले। अंत तक देखने के लिए धन्यवाद दोस्तों। जय हिंद दोस्तों। दोस्तों आप सभी का स्वागत है। आज हम बात करने वाले Nexovas O forty tablet के बारे में। Nexovas O forty tablet Macleods pharmaceutical private limited द्वारा बनाया जाता है। इसमें valsartan medoxomil forty M G and cilnidipine ten M G content है और इसकी मार्केट प्राइस एम आर पी लगभग दो सौ दस रुपये है। तो चलो इस वीडियो में जानते हैं Nexovas O tablet के यूजेस, साइड इफेक्ट और सब कुछ। सबसे पहले जानते हैं Nexovas O tablet के यूजेस के बारे में। Nexovas O forty tablet का इस्तेमाल हाइपरटेंशन, हाई ब्लड प्रेशर के इलाज में किया जाता है। Treatment of hypertension, high blood pressure का इलाज। ये एक दो दवाओं का मिश्रण होता है जो कि ब्लड प्रेशर कम करने के लिए विभिन्न तरीकों से काम करती है। साथ में मिलकर वे रक्त वायु को रिलैक्स करने में आपकी मदद करती है। आपके हड्डी के लिए पूरे शरीर में रक्त पंप करना, पहुंचाना आसान बनाती है। इससे ब्लड प्रेशर कम हो जाता है। अगर आपका ब्लड प्रेशर नियंत्रित होता है तो आपको हार्ट अटैक, स्ट्रोक या किडनी में समस्या होने का जोखिम कम होता है। इस दवा को असर करने के लिए बताए अनुसार नियमित रूप से लिया जाना चाहिए। दवा से होने वाली ज़्यादातर साइड इफेक्ट में डॉक्टर की सलाह लेने की ज़रूरत नहीं पड़ती। आप जानते हैं Nexovas O tablet का इस्तेमाल कैसे करें या डोसेस के बारे में। इसे साबुन निगले, इसे ना ही चबाए, ना ही कुचले वो ना ही तोड़े। Nexovas O फोर्टी टैबलेट को भोजन के साथ लेना सबसे बेहतर होता है। आप जानते हैं Nexovas O tablet किस प्रकार काम करता है। Nexovas O फोर्टी टैबलेट दो दवाओं का मिश्रण होता है, ओल्मिसार्टन एंड मेडोक्सिमिल एंड क्लिनिडिपाइन, जो कि ब्लड प्रेशर को प्रभावी ढंग से कम करता है। इसमें से ओल्मिसार्टन मेडोक्सिमिल एक अगोनिस्ट रिस्पेक्ट ब्लॉकर होता है और क्लिनिडिपाइन एक कैल्शियम चैनल ब्लॉकर होता है। वे ब्लड वेजल को आराम देकर और पूरे शरीर में रक्त को पंप करने में हार्ट को अधिक कुशल बनाकर काम करते हैं। इस प्रकार यह आपके हार्ट अटैक का रोकथाम करते हैं। आप जानते हैं इसे यूज करने के लिए कुछ खास टिप्स के बारे में। Nexovas O फोर्टी टैबलेट दो दवाओं से मिलकर बना है जो कि सिंगल दवा की तुलना में अधिक बेहतर तरीके से रक्तचाप को नियंत्रित करते हैं। Nexovas O फोर्टी टैबलेट के सेवन से चक्कर आना, नींद आना हो सकता है। जब तक आप ये न जान ले कि यह दवा आप पर कैसा असर करती है, तब तक गाड़ी चलाने या मानसिक एकाग्रता की आवश्यकता वाला कोई भी काम न करे। इससे आपको सिर घूमने जैसा महसूस हो सकता है, विशेष रूप से जब अचानक से खड़े होते हैं। अगर आप बैठे हैं, लेटे हैं तो धीरे धीरे उठे। शराब का सेवन न करें क्योंकि शराब इस दवा के ब्लड प्रेशर को कम करने पर प्रभाव डाल सकता है। इससे टखने, पैर में सूजन हो सकती है। जब आप नीचे बैठे हो या पैर को ऊपर उठाए, अगर ये न फैले तो डॉक्टर से बात करिए। ये जानकारी आपको कैसी लगी दोस्तों? अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना न भूले। अंत तक देखने के लिए धन्यवाद दोस्तों। जय हिंद दोस्तों। दोस्तों आप सभी का स्वागत है। आज हम बात करने वाले हाइपोनेट ओ पंद्रह एम जी टैबलेट के बारे में। Hyponot O पंद्रह टैबलेट जायडस कैडिला द्वारा बनाया जाता है। इसमें टोलवेप्टान पंद्रह एम जी कंटेंट है और इसकी मार्केट प्राइस एम आर पी लगभग सात सौ चौहत्तर रुपये है। तो चलो इस वीडियो में जानते हैं इसके यूजेस, साइड इफेक्ट और सब कुछ। सबसे पहले जानते हैं Hyponot O tablet के यूजेस के बारे में। Hyponot O tablet का इस्तेमाल low level of sodium in the blood के इलाज में किया जाता है। रक्त में लो लेवल ऑफ सोडियम के इलाज में इसका इस्तेमाल किया जाता है।
Hyponot O tablet रक्त में सोडियम के स्तर में कमी के इलाज में इस्तेमाल की जाने वाली दवा है। ये आपके रक्त में सोडियम के स्तर को बढ़ाकर काम करता है, जिससे आपको बहुत सारी पदार्थों ये हमारे शरीर में सामान्य सोडियम के स्तर को रिस्टोर करता है और मेमोरी नुकसान जैसे अधिक जटिलताओं को रोकने में आपको मदद करता है। आप जानते हैं Hyponot O tablet के साइड इफेक्ट के बारे में। इस दवा से होने वाले ज़्यादातर साइड इफेक्ट में डॉक्टर की सलाह लेने की ज़रूरत नहीं पड़ती और नियमित रूप से इसका सेवन करने से ये साइड इफेक्ट अपने आप समाप्त हो जाते हैं। अगर साइड इफेक्ट बने रहते हैं या लक्षण बिगड़ने लगते हैं तो अपने डॉक्टर से सलाह ले। Hyponot O के सामान्य साइड इफेक्ट जैसे बार बार पेशाब करने की इच्छा, कब्ज, मिचली आना जैसे लक्षण शामिल है। आप जानते Hyponot O tablet का इस्तेमाल कैसे करें या डोसेस के बारे में। इसे साबुत निगले, इसे ना ही चबाए, ना ही कुचले और ना ही तोड़े। Hyponot O tablet को खाने के साथ या भूखे पेट भी ले सकते हैं, लेकिन बेहतर यही होगा कि इसे एक फिक्स टाइम पर ही लिया जाना चाहिए। अब जानते हैं Hyponot O tablet किस प्रकार काम करता है। Hyponot O पंद्रह टैबलेट एक वैसोप्रेसिन एगोनिस्ट होता है। ये शरीर में हार्मोन वैसोप्रेसिन के प्रभाव को अवरुद्ध करके काम करता है। इससे मूत्र उत्पन्न बढ़ जाता है, ये रक्त में पानी की मात्रा कम हो जाती है और रक्त में सोडियम के स्तर बढ़ जाता है। आप जानते हैं इसे यूज करने के लिए कुछ खास टिप्स के बारे में। Hyponot O पंद्रह एम जी टैबलेट का उपयोग रक्त में सोडियम के लेवल की कमी के इलाज में किया जाता है। ये यूरिन फ्लो को बेहतर बनाता है। इसमें पेशाब के जरिए शरीर से ज़्यादा सोडियम निकल सकता है। इसे हर रोज एक ही समय पर ले। डॉक्टर द्वारा बताई गई अवधि और अवधि के अनुसार ही ले। डिहाइड्रेशन से बचने के लिए प्यास लगते ही कुछ न कुछ पी लिया जाना चाहिए, लेकिन शराब पीने से बचे। अगर आप पेशाब करते समय असमर्थ है या प्यास लगने पर खुद को बता नहीं पाने में असमर्थ महसूस करें या गंभीर रूप से प्यासे है तो Hyponot O पंद्रह टैबलेट लेना बंद कर दिए। ये जानकारी आपको कैसी लगी दोस्तों? अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले। अंत तक देखने के लिए धन्यवाद दोस्तों। जय हिंद दोस्तों। दोस्तों आप सभी का स्वागत है। आज हम बात करने वाले Dill N Tablet के बारे में। Dill N Tablet में ब्रोमोलिन एक सौ अस्सी एम जी, ट्रिप्सिन छियानवे एम जी एंड रोटोसिन दो सौ एम जी कंटेंट है और इसकी मार्केट प्राइस एम आर पी लगभग पाँच सौ नब्बे रुपये है। तो चलो इस वीडियो में जानते Dill N Tablet के यूजेस, साइड इफेक्ट और सब कुछ। सबसे पहले जानते हैं Dill N Tablet के यूजेस के बारे में। Dill N Tablet का इस्तेमाल दर्द निवारण के लिए किया जाता है। दर्द निवारक Dill N Tablet दवाओं का कॉम्बिनेशन होता है जिसका इस्तेमाल मासिक आघात, सर्जरी, रोजमर्रा की गतिविधि के कारण होने वाले दर्द, इन्फ्लामेशन, सूजन से राहत के लिए आपको दिया जाता है। इसका इस्तेमाल रूमेटाइड आर्थराइटिस, ऑस्टियोआर्थराइटिस जैसी मांसपेशियों और जोड़ों को प्रभावित करने वाली इन्फ्लामेटरी स्थितियों से राहत देने के लिए भी किया जा सकता है। अधिकतम लाभ प्राप्त करने के लिए इसे डॉक्टर के बताए दिशा निर्देशों के अनुसार ही ले। ये आपके रोजमर्रा के कामों को आसानी से करने में और आपको एक बेहतर जीवन जीने में मदद करेगा। आप जानते हैं Dill N Tablet का इस्तेमाल कैसे करें या डोसेस के बारे में। इसे साबुन निगले, इसे ना ही चबाए, ना ही कुचले और ना ही तोड़े। Dill N Tablet को भोजन के साथ लेना सबसे बेहतर होता है।
अब जानते हैं Dill N Tablet किस प्रकार काम करता है। Dill N Tablet एंजाइम होता है, इसमें दो एंजाइम है, ब्रोमोलिन एंड ट्रिप्सिन और एक एंटीऑक्सीडेंट रूटोसिन का मिश्रण होता है। इसमें से एंजाइम जो कि प्रभावित क्षेत्र को रक्त पूर्ति बढ़ाकर काम करते हैं, शरीर को दर्द और सूजन से लड़ने वाले पदार्थों को पैदा करने में मदद करते हैं। वही एंटीऑक्सीडेंट शरीर को केमिकल फ्री रेडिकल से होने वाले नुकसान से बचाता है और सूजन को कम करता है। आप जानते हैं इसे यूज करने के लिए कुछ खास टिप्स के बारे में। Dill N Tablet trauma, surgery, रोजमर्रा की गतिविधियों के कारण होने वाले दर्द और सूजन से राहत दिलाने में आपको मदद करता है। इसका इस्तेमाल रूमेटाइड आर्थराइटिस, ऑस्टियोआर्थराइटिस जैसी रूमेटिक एंड डीजनरेटिव स्थितियों में सूजन से राहत देने के लिए आपको दिया जाता है। खाने के एक घंटे पहले या दो घंटे बाद इसे ढेर सारे तरल पदार्थ के साथ लें। ये जानकारी आपको कैसी लगी दोस्तों? अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले। अंत तक देखने के लिए धन्यवाद दोस्तों। जय हिंद दोस्तों। दोस्तों आप सभी का स्वागत है। आज हम बात करने वाले हैं Amloz L Tablet के बारे में। Amloz L tablet Shreya life science limited द्वारा बनाया जाता है। इसमें अम्लोडिपाइन फाइव एम जी और लिसिनोप्रिल फाइव एम जी कंटेंट है और इसकी मार्केट प्राइस एम आर पी लगभग एक सौ पंद्रह रुपये है। तो चलो इस वीडियो में जानते हैं इसके यूजेस, साइड इफेक्ट और सब कुछ। सबसे पहले जानते हैं Amloz L Tablet के यूजेस के बारे में। Amloz L Tablet का इस्तेमाल हाइपरटेंशन, हाई ब्लड प्रेशर के इलाज में किया जाता है। Treatment of hypertension, high blood pressure का इलाज। Amloz L Tablet रक्तवायु को आराम पहुंचाता है ताकि रक्त आपके पूरे शरीर में आसानी से बह सके। ये आपके ब्लड प्रेशर को कम करता है और भविष्य में स्ट्रोक, हार्ट अटैक या किडनी में समस्या होने के जोखिम को कम करता है। अब जानते हैं Amloz L Tablet के साइड इफेक्ट के बारे में। इस दवा से होने वाले ज़्यादातर साइड इफेक्ट में डॉक्टर की सलाह लेने की ज़रूरत नहीं पड़ती और नियमित रूप से इसका सेवन करने से ये साइड इफेक्ट अपने आप समाप्त हो जाते हैं। अगर साइड इफेक्ट बने रहते हैं या लक्षण बिगड़ने लगते हैं तो अपने डॉक्टर से सलाह ले। अम्लोजेल के सामान्य साइड इफेक्ट जैसे मिचली आना, उल्टी, डायरिया, दस्त जैसे लक्षण शामिल है। अब जानते Amloz L Tablet का इस्तेमाल कैसे करें या डोसेस के बारे में। इसे साबुन निगले, इसे ना ही चबाए, ना ही कुचले और ना ही तोड़े। Amloz L Tablet को खाने के साथ या भूखे पेट भी ले सकते हैं, लेकिन बेहतर यही होगा कि इसे एक फिक्स टाइम पर ही लिया जाना चाहिए, क्योंकि इससे आप आपकी दवाई लेना नहीं भूलेंगे। अब जानते हैं Amloz L Tablet का यूज करने के लिए कुछ खास टिप्स के बारे में। आपको हाई ब्लड प्रेशर के इलाज के लिए Amloz L Tablet लेने की सलाह दी गई है। ब्लड प्रेशर कम होने से भविष्य में हार्ट अटैक एंड स्ट्रोक की संभावना कम होती है, जिसकी वजह से चक्कर आ सकती है। अगर आप बैठे या लेटे हैं तो धीरे धीरे उठे। ये जानकारी आपको कैसी लगी दोस्तों? अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले। अंत तक देखने के लिए धन्यवाद दोस्तों। जय हिंद दोस्तों।